Realme Narzo 30 setup process. So आज मैं स्पेशली इस Realme Narzo 30 का एक Set-up Process कंप्लीट करने वाला हूँ। स्पेशली उन बिगिनर्स के लिए यूज़फुल होगा जो फर्स्ट टाइम जिन्होंने अपने लाइफ में एक एंड्रॉयड मोबाइल परचेस किया है and as a completely beginner है एंड्रॉयड के मामले में। एंड तो ऑब्वियसली बात है उन्हें at the time of the beginning यहाँ पर अवेयरनेस नहीं होता कि जो स्मार्टफोन होता है उन्हें किस तरीके से उनका Set-up Process कंप्लीट करना। तो स्पेशली Realme Narzo 30 का मैं ये एक Set-up Process कंप्लीट करूँगा जिससे आपको यूज़फुल होगा अगर आप फर्स्ट टाइम एक एंड्रॉयड स्मार्टफोन परचेस कर रहे हैं as a Realme Narzo 30। So Realme की तरफ से ये Realme Narzo just अभी रिसेंटली ही इंडिया में लॉन्च हुआ है। एंड अगर आप एक बजट सेगमेंट स्मार्टफोन आज सर्च कर रहे हैं with attractive look, then you can go for this Realme Narzo 30 which is cost around. So इसका जो अनबॉक्सिंग वीडियो है वो मैंने ऑलरेडी कवर किया है, you can check it out in my video sections. But only अभी इसका मैं एक Set-up Process कंप्लीट करने वाला हूँ। सो, अगर आप कंप्लीटली बिगिनर है और आपको नहीं पता कि किस तरीके से Set-up Process कंप्लीट करना है, so this topic is only for you guys. तो सबसे पहले अपने इस Realme Narzo को ऑन करना है एंड जैसे आप इसको ऑन करेंगे जो लो यहाँ पर जस्ट आपको वेट करना है। वेल बेसिकली जो Realme के स्मार्टफोन्स है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं as compare to other smartphone, because पहली बात तो ये एक ब्रांड है और इंडिया में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है आफ्टर Xiaomi। तो जैसे आप अपने Realme Narzo को ऑन करेंगे आपको जो फर्स्ट ऑप्शन आएगा लैंग्वेज चूज़ करने का। सो जो आपका कंफर्टेबल लैंग्वेज है वो आपको चूज़ करना है, बट जो डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज है वो आपको इंग्लिश यूके वाला चूज़ करना है। अदरवाइज़ आपको यहाँ पे डिफरेंट लोकेशन के भी लैंग्वेज आपको मिल जाते हैं जो आप चूज़ कर सकते हैं, हिंदी, इंग्लिश, नेपाली जो भी आपका है, बट बेटर है डिफ़ॉल्ट आपका इंग्लिश ही रहना चाहिए। देन उसके बाद यहाँ पर ये Realme का कुछ एग्रीमेंट है जिसको आपको अलाउ भी करना है डिफ़ॉल्ट बेसिस पे विदाउट एनी डाउट, अगर आपको Narzo को यूज़ करना है तो। Then next, then again next. अब उसके बाद यहाँ पर आपको अपना ऑप्शन आएगा वाईफाई का। अगर आपके घर में वाईफाई है आप यूज़ करते हैं तो आप इस इससे कनेक्ट कर सकते हैं। सो लेट मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ and then continue. So device यहाँ पे कनेक्टेड है। सो मेक श्योर आपको पहले अपने डिवाइस को ज़रूर नेट से कनेक्ट करना है जैसे आपको नेटवर्क का ऑप्शन आ रहा है, बिकॉज जो नेक्स्ट स्टेप आता है यहाँ पर वो आपको थोड़ा उसमें नेट की ज़रूरत पड़ती है, बिकॉज उसमें आपको अपना आईडी एक्सेट्रा सब शेड्यूल करना पड़ता है। Then click on next. अब ये वाईफाई असिस्टेंट है जो आपको एक नया फीचर Realme Narzo 30 में देखने को मिलता है, बट इसको आप चाहे तो डिफ़ॉल्ट बेसिस पे ऑफ ही रख सकते हैं, इट्स ओके। नेक्स्ट।
देन अगर आपके आपके अदर मोबाइल में, अगर आपका कोई अदर मोबाइल है जिसको, जिसका डेटा आप अपने Realme Narzo 30 में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप इजीली कॉपी कर सकते हैं। बट अगर आप नहीं चाहो तो डिफ़ॉल्ट बेसिस पे आप इसको डोंट कॉपी भी कर सकते हैं, बाद में आप इसको इजीली ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर आपको पूरा सेटअप कंप्लीट होने के बाद जो मोबाइल का जो सेटअप है वो ओवरऑल मतलब कंप्लीट हो गया, ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पर आपको अपना गूगल अकाउंट लिंक करना है। अगर आपका ऑलरेडी कोई गूगल अकाउंट है तो डायरेक्टली आपको अपना ईमेल आईडी या तो मोबाइल नंबर आपको डाल के इंटर करना है और उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपका पासवर्ड का, तो वो चाहे तो आप यहाँ पे इंटर कर सकते हैं। फिलहाल मेरे केसेस में मेरा कोई भी गूगल अकाउंट नहीं है तो और यहाँ पे मैं इसको क्रिएट भी नहीं करना चाहता, और आप चाहते हो इसमें क्रिएट भी कर सकते हैं सिंपली क्रिएट अकाउंट के ऑप्शन पे टैप करके, बट फिलहाल मेरे केसेस में मैं कुछ नहीं करना चाहता तो इसे डायरेक्टली मैं स्किप करूँगा। एंड then उसके बाद यहाँ पर आपको इसे भी स्किप करना है। एंड उसके बाद यहाँ पर डिफ़ॉल्ट बेसिस पे गूगल को अलाउ करना है ताकि गूगल आपके डिवाइस को एक्सेस कर सके। एंड यहाँ पर आपको अपना फिंगरप्रिंट सेटअप करना है। तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगा कि आ, अगर आप अपने इस डिवाइस को Realme Narzo को प्रॉपरली तरीके से सिक्योर रखना चाहते हैं तो आप फेस अनलॉक का सेटिंग आप अप्लाई कर सकते हैं, बट मेक श्योर कि आप नॉर्मल पासवर्ड को सिर्फ अप्लाई मत करिए, फिंगरप्रिंट या तो फेस अनलॉक दोनों में से किसी एक को ज़रूर अप्लाई करें। तो लेट्स मैं पहले पासवर्ड सेट कर लेता हूँ। ओके सो एंड then उसके बाद हे टैप अकाउंट, ये एक नया ऑप्शन है जो आपको नार्जो में देखने मिलेगा। ये कुछ रियलमी के कुछ सर्विसेज है जिसे आप चाहते हो एक्सेस कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसको बाद में भी सेटअप कर सकते हैं जब आपकी रिक्वायरमेंट होगी तो। अगेन नेक्स्ट, अगेन नेक्स्ट। अब यहाँ पर ये कुछ कस्टमाइजेशन वाला ऑप्शन है, आप यहाँ पर कुछ आइकन्स डिसाइड कर सकते हैं इफ़ यू वांट. अगर आप चाहो तो डिफ़ॉल्ट बेसिस पे आपको रियलमी की तरफ से कई सारे थीम्स मिल जाते हैं जो आप इसमें एक्सेस कर सकते हैं, it's all up to you. तो डिफ़ॉल्ट जो भी आपको चूज़ करना है वो आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। फिलहाल मेरे केसेस में मैं इसे चूज़ करूँगा and then setup, then next, get started. So overally हमारा जो Realme Narzo 30 है ये इसका Set-up Process पूरा का पूरा ए टू जेड कंप्लीट हो गया है। तो जैसे आप इसका Set-up Process कंप्लीट कर लेंगे देन उसके बाद जो आपको एग्जैक्ट लुक है वो आपको इस तरीके से इस Realme Narzo में देखने को मिलेगा।
तो जो Realme Narzo 30 है इसमें आपको एंड्रॉयड का सबसे लेटेस्ट वाला वर्जन एंड्रॉयड 11 इसमें मिलता है और let me show you as you can see that. वैसे आजकल के जितने भी सारे स्मार्टफोन्स आ रहे हैं उनमें आपको एंड्रॉयड के 11 वाले वर्जन से देखने को मिलेंगे। एंड्रॉयड 11 में जो आपको यूआई है वो सेम आपको ये पूरा इस तरीके का यूआई देखने को मिलता है। साथ ही में जो एनिमेशंस एंड जेस्टर्स है वो इसमें थोड़े डिफरेंट टाइप के मिलते हैं और बिकॉज एंड्रॉयड 11 एंड्रॉयड 10 का अपडेटेड है, सो आप बेटर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो ओवरऑली ये जो स्मार्टफोन है Realme Narzo 30 ये उन यूज़र्स के लिए काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल होगा जो कम प्राइस में अच्छा लुक एंड डिज़ाइन वाला स्मार्टफोन सर्च कर रहे हैं, तो उनके लिए Realme Narzo बेटर ऑप्शन होगा। यहाँ पर टॉप लेफ्ट साइड में आपको नॉच मिलता है, I mean hole punch camera मिलता है। अगर आप चाहो तो इस होल पंच कैमरा को ईजिली हाइड भी कर सकते हैं। Realme Narzo में मे भी आपको एक फीचर मिल जाएगा, तो फिलहाल मुझे भी चेक करना होगा। अगर नहीं मिलता तो आप इसको इनडायरेक्टली तरीके से भी इस होल पंच कैमरा को ईजिली हाइड कर सकते हैं। तो आप इसको जैसे सेटअप करेंगे इसमें आपको डिफ़ॉल्ट बेसिस पे इतने सारे applications as a system applications इसमें आपको मिलेंगे, जिसको जिसमें से कुछ आप डिलीट मार सकते हैं तो कुछ को आपको डिफ़ॉल्ट बेसिस पे रखना ही होगा। तो Realme Narzo 30 को अगर आपको परचेस करना है तो आपको ये फ्लिपकार्ट वेबसाइट पे इजीली अवेलेबल मिल जाएगा। इवन ऑफलाइन स्टोर्स पे भी ये स्मार्टफोन्स आपको इजीली अवेलेबल मिल जाएगा। लेकिन अगर आप आज के डेट में परचेस करना चाहेंगे तो माइट भी पॉसिबल नहीं है। इवन मुझे तो लगता है कि वन वीक तक शायद पॉसिबल नहीं होगा, बिकॉज ये जो स्मार्टफोन है काफ़ी डिमांड में है और कई सारे यूज़र्स इसको परचेस कर रहे हैं। तो फिलहाल ऑफलाइन स्टोर्स पर आपको तुरंत शायद ही मिलेगा आज या कल की डेट में, बट कुछ वीक्स के बाद, सेकेंड या थर्ड वीक्स के बाद माइट भी पॉसिबल है कि आपको ये अवेलेबल मिल जाए। करंटली अगर आपको तुरंत परचेस करना है तो आज ही आज फ्लिपकार्ट पे जाके आप इसको इजीली परचेस कर सकते हैं and it is most affordable smartphone under twelve thousand rupees.
So इस Realme Narzo 30 में क्या क्या इक्विपमेंट्स, क्या क्या स्टफ़ आपको मिलता है उसके रिलेटेड ऑलरेडी एक अनबॉक्सिंग टॉपिक मैंने कवर किया, you can check it out in my video sections. But फिलहाल ये ओनली एक सेटअप प्रोसेस था जो शायद आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है अगर आप कम्प्लीटली ज़ीरो बिगिनर है और आपने जस्ट एक एंड्रॉयड मोबाइल परचेस किया है as a Realme Narzo 30, then this will be a useful for you because this is setup process for that. So guys, इसके बारे में आपके क्या ओपिनियंस है, क्या uh, किस टाइप के फीचर्स आप जानना चाहते हैं, किस टाइप के टॉपिक्स आप Realme Narzo 30 के रिलेटेड जानना चाहते हैं, so you guys can ask me in comment section down below, because जो आपके क्वेश्चंस होंगे, जो आपके क्वेरीज होंगे, उसी के रिलेटेड हमें आइडिया आता है एंड then उसके बाद हम यहाँ पे टॉपिक कवर करते हैं जिससे हेल्प आपको ही होता है। सो, अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन होता है, कुछ भी डाउट होता है regarding this, you guys can ask me on Instagram, Twitter and Facebook account, link in the description down below.